Hello friends, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर जिस NRC and CAB का भारत में ज़बरदस्त विरोध हो रहा है वो क्या है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आप समझ पाओ कि आखिर भारत में इन बिल का इतना ज़बरदस्त विरोध क्यों हो रहा है। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देवे और अगर आप हमारे द्वारा दी गई जानकारी से संतुष्ट होए तो वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। सबसे पहले हम बात करते हैं CAA। आखिर क्या है ये CAA यानी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, जो 12 दिसंबर 2019 को प्रेसिडेंट की मंजूरी मिलने के बाद अमल में आया। इस एक्ट के तहत हमारे तीन पड़ोसी देश पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड बांग्लादेश में धर्म उत्पीड़न के नाम पर छह कम्युनिटी के लोगों को भारत की नागरिकता मिल सकेगी। यह छह धर्म है हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई। इस बिल में मुस्लिम्स को भारतीय नागरिकता नहीं मिल सकेगी जो इन तीन पर्टिकुलर कंट्री से आए हैं। इस बिल का विरोध करने का सबसे बड़ा रीज़न यही है कि आखिर इनको क्यों नहीं भारतीय नागरिकता मिल सकती है। इन प्रोटेस्टर्स का कहना है कि पाकिस्तान में शिया मुसलमान भी वहां पर प्रताड़ित है, उनको भी CAB के तहत इंडियन सिटीजनशिप मिलनी चाहिए। नागरिकता के लिए सीमा तय की गई है 31 दिसंबर 2014, यानी 2015 से पहले पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से धार्मिक उत्पीड़नता के कारण भारत में आए केवल उनको ही भारतीय नागरिकता दी जाएगी और यह केवल छह समुदाय वाले लोगों के लिए ही है। मुस्लिम को इस बिल में शामिल नहीं किए जाने पर बहुत सारे मुस्लिम लीडर इसको अगेंस्ट दी कॉन्स्टिट्यूशन बता रहे हैं। अब हम बात करते हैं NRC की, यानी नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स। समझिए, NRC अगर लागू होता है तो क्या प्रोसीजर होगा। पहली बात, NRC का धर्म से कोई लेना देना नहीं है। बहुत सारे लोग इसको धर्म के साथ जोड़कर देख रहे हैं। NRC के तहत उन सभी लोगों को एक फिक्स प्रोसीजर के तहत भारतीय नागरिकता मिल सकेगी जिनके पास अभी इंडियन सिटीजनशिप नहीं है। इसके तहत चाहे हिंदू हो, मुस्लिम, सिख हो या ईसाई हो, सबको अगर वो NRC के प्रोसीजर के तहत यह प्रूव कर पाए कि वो भारतीय है और उनके पास अभी तक भारतीय नागरिकता नहीं है, उन सबको NRC के तहत इंडियन सिटीजनशिप मिल जाएगी।
चाहे उसका जो भी रिलीजन हो। अब समझते हैं NRC किस तरह काम करेगा और कौन लोग NRC के तहत सिटीजनशिप ले सकेंगे और कौन NRC के तहत बाहर हो जाएंगे। जो लोग प्रूव कर देंगे कि वो लीगल सिटीजन है उनको NRC मिल जाएगी, यानी वो भारतीय नागरिक बन जाएंगे। जो प्रूव नहीं कर पाए फिर उनके लिए आता है CAA। अब उन लोगों को कहेंगे रिलीजन प्रूव करने के लिए। समझो अब इसमें क्या होगा, CAA के तहत Hindu, Sikh, Jain, Buddhist, Christian and Parsi लोगों को पाकिस्तान, अफगानिस्तान एंड बांग्लादेश से धर्म उत्पीड़न से भारत में आए उन सबको CAB के तहत इंडियन सिटीजनशिप मिल जाएगी। अगर ये छह कम्युनिटी के लोग इन देशों के अलावा आए हो, चाहे वो फिर इंडियन ही क्यों ना हो, तो फिर इलीगल, इलीगल पर्सन हो जाएंगे। अब बात करते हैं CAB में मुस्लिम का क्या होगा। जो जिन लोगों ने प्रूव कर दिया कि वो भारतीय है तो उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। अब बात करते हैं मुस्लिम जो प्रूव नहीं कर पाए कि वो भारतीय है, उनको CAB के तहत भारतीय नागरिकता नहीं मिल सकेगी। अब देखो आगे क्या होगा उनके साथ। नो राइट टू वोट, इनको डिटेंशन सेंटर में भेज दिया जाएगा और डिपोर्ट कर दिया जाएगा। एक बात साफ है, इसके भारत, इससे भारतीय मुसलमानों को कोई नुकसान नहीं होने वाला, उनको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब।